नमस्ते फ्रेंड्स, राधे राधे, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल RS Vlogs में। आज मैं आप लोगों के साथ ऐसी रेसिपी लेके आया हूँ जो इससे सिंपल से खाने का भी स्वाद दस गुना बढ़ा देगा। ये देख सकते हैं, मैंने ले लिया ढाई सौ ढाई सौ ग्राम आंवला, उसको मैंने अच्छे से धो लिया, साफ़ कर लिया। इधर मैंने कढ़ाई रख दी, उसमें डाल दिया पानी, स्टैंड रख के जाली वाली थाली रख के हम इसे स्टीम कर लेंगे पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। ये देख सकते हैं आंवला मेरा स्टीम हो गया है अच्छी तरीके से। अब हम इसे निकाल लेंगे बाहर आंवले को। थोड़ा ठंडा होने दिया, किसी कपड़े से पकड़ के निकालिए। इस तरीके से अब सारे आंवले के सारे पार्ट अलग कर लेंगे और बीज हम निकाल देंगे इसके। इस तरीके से दोस्तों आंवले का अचार बने बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार बनता है। और सिंपल से दाल चावल को भी आंवले के अचार के साथ खाएंगे तो स्वाद दस गुना बढ़ जाएगा। इतना टेस्टी अचार बन के तैयार होता है। इस तरीके से मैंने सारा आंवले अलग कर दिए हैं, बीज अलग कर दिए हैं। अब हम इसे एक थाली में रख के थोड़ी देर आधे घंटे के लिए धूप में रख देंगे ताकि इसका सारा पानी सूख जाए। धूप ना हो तो पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। और मैंने दस पंद्रह आठ दस हरी मिर्च ले ली थी, इसको भी मैंने धो के रख दिया था साथ में। आधे घंटे बाद मैं ले आई हूँ छत पर से उतार के आंवला। अब इस तरीके से मैं मिर्च को काट लूँगी, उसकी डंडी डंठल निकाल के। ये देख सकते हैं तीन चार मेरे पास हरी जो मोटी मिर्च आती है ना, वो तीखी कम होती वो वाली थी, वो मैंने ले लिया है। और ये थोड़ी सी पाँच छः मिर्च है तीखी वाली। सब मिर्च मैंने काट ली है। हम बनाएंगे हम इसके लिए मसाला, जिसमें मैंने लिया एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों, एक चौथाई चम्मच मेथी का दाना और एक चौथाई चम्मच कलौंजी। इसको हम भून लेंगे थोड़ी देर के लिए। और उधर मैंने घी बना रखा था वो मेरा देख सकते हो रहा है। और इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच सफ़ेद तिल। इसे जलाना नहीं है, बस हल्का सा थोड़ी देर के लिए गर्म करना है, बस पाँच मिनट के लिए। अब हम इसे उतार लेंगे। मसा, मसाला मेरा भुन गया है, जो खड़े मसाले थे मेरे। इसे ठंडा करके अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। हल्का दरदरा ही पीसेंगे, बिल्कुल महीन नहीं पीसेंगे। इस तरीके से ये देख सकते हैं मसाला मेरा तैयार है। इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ रही ना, आप एक बार इस तरीके से बना के देखना, बहुत ही टेस्टी आंवले और हरी मिर्च का अचार बन के तैयार होता है। इधर मैं ले लूँगी तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। इसे अच्छे से गर्म करके रख दिया है मैंने ठंडा होने के लिए। तब तक मैं इधर बाकी की तैयारी कर लेती हूँ। जो हमने मसाला पीस के रखा था वो हम डाल देंगे और उसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच डाल दिया मैंने लाल मिर्च। आप तीखा खाते हो तो और डाल सकते हैं। और जब तेल मेरा ठंडा हो गया था तो उसे भी हम अच्छे से मिक्स डाल देंगे इसी में, मसाले में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च।
जो हमने काट के रखी थी। ये कच्ची है, इसको मैंने बॉयल वॉयल नहीं किया है, बस ऐसे ही डाल दिया है। और जो आंवला हमने स्टीम करके रखा था, इसको भी हम इसी में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से। दोस्तों, चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए, नई नई रेसिपी देखने के लिए। और उसमें मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने नमक और डाल दिया है। देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है मेरा अचार देखने में ही, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से, बहुत ही मज़ेदार आंवले का अचार और हेल्दी तो होता ही है। सीजन आ रहा है तो आंवले का अचार खूब बनाइए, खूब खाइए, बहुत ही हेल्दी होता है और टेस्टी तो होता ही है। ये देख सकते हैं, ये चार से छः महीने तक आप आराम से खा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।